सो फ्रेंड शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो थोड़ा ध्यान से देखना क्योंकि आज की जो वीडियो है वो ज़्यादातर पास्ट सेंटेंस पे फोकस करेगी। तो अगर आपको कोई पास्ट सेंटेंस में दिक्कत होती है तो आप इस वीडियो को देख सकते हो, आपको एक आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर ये अपने इंटरव्यू के बारे में बता रहा है कि कल क्या क्या हुआ इसके साथ। तो बता रहा है कि कल मेरा इंटरव्यू था, इस इंग्लिश में बोलेंगे I had an interview yesterday. I had an interview yesterday, यानी कल मेरा इंटरव्यू था। I had an interview yesterday. मैं अपने इंटरव्यू के लिए लेट हो गया था। बता रहा है कि I was late for my interview. I was late for my interview, यानी मैं अपने इंटरव्यू के लिए लेट था, लेट हो गया था। I was late for my interview. Interview सुबह नौ बजे निर्धारित था और मुझे देर हो रही थी। बता रहा है कि the interview was scheduled for nine A M and I was running late. The interview was scheduled for nine A M, जो कि इंटरव्यू था वो निर्धारित था नौ बजे, and I was running late, और मैं लेट हो रहा था, यानी मुझे देर हो रही थी। जितना मैंने प्लान किया था मैं उससे लेट उठा था। तो बता रहा है कि मेरे लेट होने की वजह ये थी कि I woke up later than I had expect I had plan, यानी जो मैं प्लान करके सोया था कि मैं इतने बजे उठूंगा, मैं उससे ज़्यादा लेट उठ गया था। I woke up later than I had planned, जितना मैंने प्लान किया था मैं उससे लेट उठा। I woke up later than I had planned, तो कहना चाह रहा है कि जितना प्लान किया था मैं उससे लेट उठा। मुझे एहसास हुआ कि मुझे देर होने वाली है। बता रहा है कि आई रियलाइज्ड, यानी मुझे रियलाइज़ हुआ, एहसास हुआ। I realised I was going to be late, कि मैं लेट होने जा रहा हूँ, मुझे लेट होने वाली है। I realised I was going to be late, और मैं तुरंत घबरा गया। And I immediately panicked, and I immediately panicked, और मैं तुरंत घबरा गया। एंड आई इमीडिएटली पैनिक्ड। मुझे बिना नाश्ते किए दरवाजे से बाहर भागना पड़ा। I had to rush out the door without eating breakfast. तो यहाँ पे बता रहा है कि I had to rush out the door without eating breakfast, यानी मुझे बिना नाश्ते किए दरवाजे से बाहर भागना पड़ा। I had to rush out the door without eating breakfast. मेरे लेट होने की वजह ये थी कि मैंने अपने अलार्म घड़ी को गलत सेट कर दिया था, यानी उसमें टाइमिंग की गल, गलत सेट कर दिया था घड़ी को मैंने, इसलिए मैं लेट हो रहा था। तो वजह बता रहा है, रीज़न बता रहा है, कह रहा है कि the reason why I was late was that I had set my alarm clock wrong the night before, यानी सोने से पहले जो रात थी उस वक्त मैंने अपना जो अलार्म थी उसे गलत सेट कर दिया था, ये वजह थी कि मैं लेट हो गया था। The reason why I was late was that I had set my alarm clock wrong the night before. मुझे तैयार होने में उम्मीद से ज़्यादा समय लग गया था। इंग्लिश में हम बोलेंगे I also took longer than expected to get ready, यानी जितना मैंने उम्मीद की थी कि मैं इतनी देर में तैयार हो जाऊंगा, मुझे ज़्यादा समय लग गया था। I also took longer than I expected to get ready, मुझे तैयार होने में मेरी उम्मीद से ज़्यादा समय लग गया था। I also took longer than I expected to get ready.
मैंने ये भी सोचा था कि ट्रैफिक हल्का होगा। तो घर से निकलने से पहले बता रहा है कि मैंने ये भी सोच लिया था कि ट्रैफिक हल्का होगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे I had also thought that the traffic would be less. I had also thought that the traffic would be less, यानी मैंने ये भी सोचा था कि ट्रैफिक हल्का होगा। I had also thought that the traffic would be less, लेकिन वास्तव में काफ़ी ज़्यादा था। But it was actually quite heavy. But it was actually quite heavy. तो यहाँ पे ट्रैफिक के बारे में बता रहा है कि I had also thought that the traffic would be less, मैंने सोचा था कि ट्रैफिक हल्का होगा, but it was actually quite heavy, लेकिन ये वास्तव में काफ़ी ज़्यादा था। जब मैं इंटरव्यू के लिए ड्राइव कर रहा था, यानी गाड़ी से जा रहा था, अपनी गाड़ी में बैठ के ड्राइव कर रहा था जहाँ इंटरव्यू पर जाना था वहाँ के लिए। तो बता रहा है कि as I was driving to the interview, as I was driving to the interview, जैसे मैं ड्राइविंग के ड्राइविंग कर रहा था इंटरव्यू के लिए, as I was driving to the interview, मैं वास्तव में चिंतित था और तनावग्रस्त महसूस कर रहा था। I felt really anxious and stressed. I felt really anxious and stressed, यानी मैं वास्तव में चिंतित और तनावग्रस्त महसूस कर रहा था। I felt really anxious and stressed. मुझे मैं चिंतित था कि इंटरव्यूअर, जो इंटरव्यू लेने वाला है उसके बारे में बता रहा है कि मैं चिंतित था कि इंटरव्यूअर सोचेगा कि मैं पंक्चुअल नहीं हूँ, मैं समय पर समय वाला बंदा नहीं हूँ, समय पर आने वाला। कह रहा है कि I was worried that the interviewer would think I was not punctual. I was worried that the interviewer would think I was not punctual, यानी मैं चिंतित था कि इंटरव्यूअर सोचेगा कि मैं पंक्चुअल नहीं हूँ, मैं समय पर आने वाला नहीं हूँ, मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ जो समय पर आता हो। I was worried that the interviewer would think I was not punctual. और जब मैं कह रहा है कि और जॉब में दिलचस्पी नहीं है, यानी कह रहा है कि इंटरव्यूअर ऐसा सोचेगा, ये मैं सोच के घबरा रहा था। और not interested in the job, और not interested in the job. तो ये एक ही सेंटेंस है पूरा, इस तरीके से होगा। I was worried that the interviewer would think I was not punctual और not interested in the job. तो कह रहा है कि मैं चिंतित था कि इंटरव्यूअर सोचेगा कि मैं पंक्चुअल नहीं हूँ और जॉब में दिलचस्पी नहीं है। मुझे इस बात की चिंता थी कि इंटरव्यूअर के पास मेरा इंटरव्यू करने का समय नहीं होगा। कह रहा है कि I was also worried that the interviewer would not have time to interview me. I was also worried that the interviewer would not have time to interview me. मुझे इस बात की भी चिंता थी कि इंटरव्यूअर के पास मेरा इंटरव्यू लेने का समय नहीं होगा। I was also worried that the interviewer would not have time to interview me.
जब मैं आखिर में इंटरव्यू के स्थान पर पहुंचा, यानी जिस लोकेशन पे इंटरव्यू हो रहा था, जब मैं अंत में जाके वहाँ पहुंचा, when I finally when I finally arrived at the location of the interview, when I finally arrived at the location of of the interview, जब मैं आखिर में जाकर इंटरव्यू के स्थान पर पहुंचा, लोकेशन पर पहुंचा, when I finally arrived at the location of the interview, मैं लगभग 20 मिनट लेट हो गया था। I was about 20 minutes late, I was about 20 minutes late, मैं लगभग 20 मिनट लेट हो गया था। I was about 20 minutes late. मुझे जानकर राहत मिली कि इंटरव्यूअर अभी भी वहीं था। कह रहा है कि मुझे जान के राहत मिली कि इंटरव्यूअर अपने घर नहीं गया था, वो अभी भी वहीं था। I was relieved, relieved मतलब मुझे जानकर राहत मिली, सुकून मिला। I was relieved to find, ये पता करके, I was relieved to find that the interviewer was still there, मुझे जानकर राहत मिली कि इंटरव्यूअर अभी भी वहीं था। I was relieved to find that the interviewer was still there. लेकिन मैं अभी भी देर से आने के लिए काफ़ी शर्मिंदा महसूस कर रहा था। But I but I was still feeling quite embarrassed about being late, but I was still feeling quite embarrassed about being late, लेकिन मैं अभी भी देर से आने के लिए काफ़ी शर्मिंदगी शर्मिंदा सा महसूस कर रहा था। But I was still feeling quite embarrassed about being late.
I would like to go home now if you don't mind, यानी अगर तुम बुरा ना मानो, if you don't mind I would like to go home now, अब मैं घर जाना चाहूँगा। I would like to go home now if you don't mind. क्या तुम समय पर आ सकती हो? तो कहीं पर आने की बात चल रही है, ये अपनी दोस्त से पूछ रही है कि क्या तुम समय पर आ सकती हो। देखो इसे इंग्लिश में हम कई तरीके से बोल सकते हैं, लेकिन मूवी में ज़्यादातर ऐसे बोला जाता है, जैसे कि यहाँ पर ही कह रही है can you make it on time, can you make it on time, तो इसका मतलब है क्या तुम समय पर आ सकती हो, can you make it on time. तो यहाँ पर ही कह रही है कि अगर मैं किसी वजह से समय पर नहीं आई तो अकेली चली जाना। इसे इंग्लिश में बोलेंगे if for some reason I don't make it on time go alone, if for some reason I don't make it on time go alone, अगर किसी वजह से मैं समय पर नहीं आई तो अकेली चली जाना।